हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे G Q W versus M U Z W full stats plus info, यानी कि Gahanga queens C C women's versus Muhanga zebra C C women's के बीच जो मैच नंबर वन खेला जाना है R C A women's T ten league का। ये मैच जो है एक फरवरी को दोपहर के एक बजकर पंद्रह मिनट से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू जो रहेगा Gahanga international cricket stadium Kigali का रहने वाला है। आपको बता दें यहाँ पे बॉलिंग फ्रेंडली आपको विकेट दिखेगी, लो स्कोरिंग मैचेस जा सकते हैं, साठ से अस्सी ही बनेंगे। वोमेन मैचेस है तो आप इस चीज़ को समझ के चलिएगा। बाकी आपको फोकस प्ले स्टेट्स पे करना, जो भी फाइनल अपडेट या फाइनल टीम रहती है वो आपको मिलेगी कहाँ, टेलीग्राम में। टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो सबसे पहले आप टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे। बात कर लें यहाँ पे गहंगा क्वीन सीसी वोमेन्स की, तो देखिए गहंगा वोमेन्स की तरफ से कैलेट्सी उमोन्टोवासी जो है ओपनिंग कर सकती है। देखिए थोड़ा सा रोल में आपको दिख सकता है इधर उधर, क्योंकि जो Dream11 मेंशन किया गया है और जो ऑफिशियल है कुछ इधर उधर हो सकता है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, ये रोल गलत भी हो सकता है। बाकी आप ये ज़रूर देख लीजिएगा। Last R C A women's T ten दो हज़ार तेईस, यानी कि ये वाला जो टी टेन हुआ था लास्ट जो सीजन था इनका दो हज़ार तेईस में जब खेले थे, वहाँ पे आठ मैचेस टी टेन के खेले थे, एक सौ अठहत्तर रन बनाए थे बाईस के एवरेज से। लास्ट के तीन मैचेस में देखेंगे ओपनिंग आए थे पैंतालीस, बाईस और आठ। रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, recent form domestic T twenty में आठ मैचेस में चौरानवे रन है, प्लस हाई स्कोर चौबीस का है और एक ओवर की गेंदबाजी भी की है। तो खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेगी केलर्सी, जो कि ओपनिंग करेगी। टी टेन में अच्छा रिकॉर्ड है। रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा आप देखेंगे तो उतना खास नहीं गया है जो रिसेंट में खेल के आ रही है। इनके बाद इनके साथ ओपनिंग आएगी ब्लेसी मुरकट्टे, जो कि एक सी बी सी का एक बेहतरीन ऑप्शन है इस मैच में। लास्ट सीजन जो दो हज़ार तेईस में खेली थी टी टेन की, तो नौ मैचेस में दो सौ बारह रन बनाई थी और दो हाफ सेंचुरी भी था, और एवरेज देखेंगे तो बयालीस का था। और आठ मैचेस में सोलह ओवर, लगभग पंद्रह ओवर की गेंदबाजी, डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करती है। पाँच विकेट ही निकाली थी, बट बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करती है और डेथ में भी डालती है, तो इंपॉर्टेंट रहेगी। सी बी सी का एक अच्छे ऑप्शन है। रिसेंट फॉर्म आप देख लीजिए, आठ मैचेस में एक सौ चौदह रन, चौदह के एवरेज से, प्लस बारह विकेट। रिसेंट टाइम में बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों अच्छे की है, तो ये तो आपकी टीम में होने ही चाहिए। इनके बाद इनके बाद पास आ जाएगी इनके विकेट कीपर एम उवासे, जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज है। लास्ट सीजन नौ मैचेस में टी टेन के अंदर एक सौ तिरासी रन और हाई स्कोर चौवालीस का था। एवरेज देखेंगे ज़्यादातर मैचेस में not out जा रही थी। लास्ट के तीन में से तीन मैचेस में not out गई है, चौबीस not out, चौवालीस not out, बत्तीस not out. इस कारण से आपको एवरेज भी इनका पैंतालीस का दिखेगा। रिसेंट फॉर्म भी देख लीजिए तगड़ा है, सात मैचेस में एक सौ छियासठ रन, सत्ताईस का एवरेज, एक हाफ सेंचुरी लगा के आ रही है। इनके बाद जी उवासे मिलेगी, जो कि लास्ट सीजन नौ मैचेस खेली थी, इकहत्तर रन बनाई थी, सत्रह के एवरेज से, प्लस सत्रह ओवर की गेंदबाजी करके पाँच विकेट निकाली थी और सात की इकोनॉमी।
एक सी वी सी के अच्छे ऑप्शन है जी वासी भी, ये भी खिलाड़ी अच्छी है। रिसेंट फॉर्म आठ मैचेस में ये रिसेंट फॉर्म जो है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी का ध्यान रखिएगा, अभी रिसेंट टाइम में खेल के आ रही है। आठ मैचेस में बानवे रन, बीस ओवर की लगभग गेंदबाजी, चार विकेट, विकेट थोड़ी सी कम निकाली थी बट गेंदबाजी लगभग पूरे अपने की थी। शकीला आ जाएगी आपको नंबर पाँच छः पे दिख जाएगी। लास्ट सीजन नौ मैचेस में मात्र उनतीस रन था और एक मैचेस में एक ओवर की गेंदबाजी की थी जिसमें कि चौदह रन पड़ गए थे। रिसेंट फॉर्म टी ट्वेंटी के अंदर आठ मैचेस में पचहत्तर रन है, पंद्रह का एवरेज है, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, इग्नोर ही करेंगे तो बेटर रहेगा। सिलेक्शन I think कि काफ़ी ज़्यादा होगा। क्लेमेंट वाई साबा हैं, लास्ट सीजन नौ मैचेस में दस रन बनाई थी और लास्ट के दो मैचेस में चार ओवर की गेंदबाजी की थी। लास्ट के दो मैचेस में चार ओवर की गेंदबाजी करके तीन विकेट निकाले थे। टीम चाहे तो इनसे बॉलिंग करवा सकती है, मुझे तो लग रहा है एक आधे ओवर करवा दे बट ज़्यादा करवाने की चांस नहीं है। रिसेंट फॉर्म आप देख लीजिए, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर आठ मैचेस में तीस रन है, नौ ओवर की गेंदबाजी करवाया गया है टी ट्वेंटी के अंदर, तीन विकेट निकाले। तो ज़्यादा आप इनसे उम्मीद नहीं रखेंगे, एक आधी ओवर मिल जाए वही काफ़ी है, I think कि उससे ज़्यादा नहीं मिलनी चाहिए। जुराफत इस्माइल लास्ट सीजन नौ मैचेस में आठ मैचेस में बॉलिंग करवाया गया था, पूरे ओवर लगभग डालने चाहिए, तीन विकेट निकाली थी, ज़्यादा तो विकेट नहीं निकाली है बट तीन विकेट निकाली थी, गेंदबाजी पूरे की थी लगभग। और डोमेस्टिक लेवल पे भी देख लीजिए तो पूरे ओवर की गेंदबाजी करवाई जा रही है इनसे, तो I think कि दो ओवर डालनी चाहिए, एक ओवर पावर प्ले में, एक ओवर मिडिल ओवर में डाल देगी। डियाने उमोहोजा लास्ट सीजन सात मैचेस में पाँच मैचेस में पाँच ओवर की, यानी कि पाँच मैचेस में एक एक ओवर की गेंदबाजी की थी, दो विकेट निकाले थे। रिसेंट फॉर्म पाँच मैचेस में अट्ठारह रन, एक मैच में ही बॉलिंग करवाया गया है, तो इनसे ज़्यादा मैं उम्मीद नहीं रखूँगा, मैं अपने टीम में इनको नहीं रखने वाला हूँ। कोलंबिया विजाए, ये खिलाड़ी लास्ट सीजन पाँच में से पाँच मैचेस में बॉलिंग किए थे, बट मैं आपको बता दूं मात्र सात ओवर की बॉलिंग थी, चार विकेट जरूर निकाले थे। रिसेंट टाइम में भी छः में से पाँच मैचेस में बॉलिंग करवाया गया है टी ट्वेंटी के अंदर, मात्र नौ ओवर की गेंदबाजी है, तो इनसे बॉलिंग लगभग लगभग सारे मैचेस में करवाया तो जा रहा है बट पूरे ओवर नहीं करवाया जा रहा है, इस कारण से थोड़ा लेना रिस्की रहेगा। आप ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इनके बाद आ जाएगी सेंथिया उवेरा, लास्ट सीजन नौ में से नौ मैचेस में बॉलिंग की थी, I think कि दो ओवर पूरे करने चाहिए, इनके डेथ ओवर भी बन सकती है, डेथ ओवर में भी डालती है। पंद्रह ओवर की गेंदबाजी करके तीन ही विकेट निकाली थी। रिसेंट टाइम में टी ट्वेंटी के अंदर भी आठ मैचेस में चौबीस रन चौबीस ओवर की गेंदबाजी करके सात विकेट निकाल के आ रही है। सेंथिया उवेरा बिल्कुल आपके टीम में रहनी चाहिए, दो ओवर की गेंदबाजी देगी, डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करती है। रथ विमाना है, ऑर्थोडॉक्स बॉलर, मात्र चौदह साल की है बट गेंदबाजी अच्छी करती है। छः मैचेस में पाँच मैचेस में दस ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट निकाली है। Recent form domestic T twenty के अंदर छः मैचेस में मात्र तीन मैचेस में बॉलिंग करवाया गया है, सात ओवर की गेंदबाजी, दो विकेट। I think कि यहाँ पे भी इनका एक आधे ओवर कट जाए, हो सकता है ऐसा।
बाकी बेंच में जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में आप एक बार देख लीजिए। फेनी उतागो मिंडे है जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर जो सीनियर लेवल पे खेली है वहाँ पे एक मैचेस खेली थी जहाँ पे इनको कुछ करवाया नहीं गया था, बट अंडर सेवनटीन लेवल पे एक मैचेस खेली है और टी टेन के वहाँ पे भी रन बनाई है जीरो एक मैचेस में। Under seventeen domestic T twenty के अंदर सात मैचेस में चौंसठ रन है, एवरेज दस का है, तो आप ज़्यादा इनसे उम्मीद ना रखें। फा, फाइना उवेनेजा हैं, लास्ट जो है सीजन आठ मैचेस में रन इनके थे जीरो, तो इन पे भी ध्यान देना नहीं है। ईस्टर नेरेमा बीमाना है, लास्ट सीजन एक मैचेस खेली थी, कुछ की नहीं थी। और R C A women's T ten के अंदर दो हज़ार तेईस में जो ये वाला सीज़न, जो लास्ट सीजन से पहले वाला सीज़न था, यानी कि मार्च में भी ये लोग एक बार टी टेन खेल चुकी है, वहाँ पे तीन मैचेस में दस रन बनाई थी। Recent form domestic T twenty के अंदर चार मैचेस में रन है इनके नाम जीरो। एक प्लेयर्स है जो आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकती है, जी एल में आप जरूर ट्राई कर लीजिएगा, नकीला उमुकुंडवा। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर ठीक ठाक खेल के आ रही है, ध्यान रखिएगा। टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी भी कर जाएगी हो सकता है, या फिर मिडिल ऑर्डर में आपको हो सकता है दो ओवर की गेंदबाजी भी दे दे। थोड़ी सी गेंदबाजी में थोड़ी सी कमी दिख रही है इस टीम में, शायद नकीला वो काम कर दे और आपके लिए एक जी एल की एक अच्छी पिक बन सकती है। रिसेंट टाइम में डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के तीन मैचेस खेल के आ रही है, बत्तीस रन बनाई है, प्लस ग्यारह ओवर की गेंदबाजी की है लगभग पूरे ओवर, और छः विकेट निकाले हैं। और पंद्रह ओवर के मैचेस भी खेल के आ रही है, वहाँ पे भी देखिए पूरे ओवर गेंदबाजी की है। पंद्रह ओवर के मैचेस में एक प्लेयर्स को तीन ओवर की गेंदबाजी मिलती है, यहाँ पे भी इन्होंने तीन चौके बारह ओवर गेंदबाजी की है और दस विकेट निकाली है। तो इस खिलाड़ी का ध्यान रखिएगा खास करके जी एल में। बाकी इनके अगेंस्ट वाली जो टीम है इनके तरफ से गेम चेंजर बहुत सारे हैं और ज़्यादा एक्सपीरियंस एक आधी प्लेयर्स को ही है, ज़्यादा एक्सपीरियंस है नहीं, बट इन लोगों ने रिसेंट टाइम में अच्छा खेला है, उस बेसिक पे ही हम अपनी टीम बनाने की कोशिश करेंगे। मोहंगा जेबरा की बात कर लेते हैं, तो इनके तरफ से इंगा बेयर जो है जेरोगेटे इंगा बेयर विकेट कीपिंग सेक्शन में है, ये एक ऑलराउंडर प्लेयर है, ना कि ये विकेट कीपर बल्लेबाज है। आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में मिल जाएंगे, आपको ऑलराउंडर वाला काम करके देंगे, ओपनिंग आएगी प्लस आपको दो ओवर की गेंदबाजी देगी, एक आधे ओवर डेथ में भी शायद डाल ले। बल्लेबाजी से अच्छी है, गेंदबाजी से उतना कुछ खास अभी तक टी टेन के अंदर तो नहीं की है, टी ट्वेंटी के अंदर फिर भी विकेट निकाल लेती है। आठ मैचेस में लास्ट सीजन जब खेली थी तो एक सौ इकतालीस रन बनाई थी, मात्र एक विकेट ही इनको बारह ओवर की गेंदबाजी करके मात्र एक ही विकेट इनको मिला था। इकॉनमी थोड़ी सी ख़राब रही थी वोमेंस के हिसाब से। बाकी डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर रिसेंट टाइम में छः मैचेस में इकतालीस रन और सत्रह ओवर की गेंदबाजी करके नौ विकेट निकाल के आ रही है। एक सी वी सी के अच्छे ऑप्शन रहेगी विकेट कीपिंग सेक्शन से। इनके साथ ओपन आ सकती है नडेने जो कि ओपनिंग प्लस आपको एक से दो ओवर की गेंदबाजी, I think ये दो ओवर करनी चाहिए। अब देखिए रोल में हो सकता है ऑफ स्पिनर का जगह राइट आर्म मीडियम भी बॉल कर जाए, ये मैं जो नहीं कहूँगा कि ये मेरा जो है रोल वो श्योर है, क्योंकि इन लोगों का मैंने मैच देखा नहीं है लाइव, तो कुछ बता नहीं सकते। बाकी जो Dream11 ने मेंशन किया है, जो ऑफिशियली मेंशन किया गया है, उनमें थोड़ा सा अंतर है। इस कारण से मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा सा आपको यहाँ पे देख के चलना है कि स्टेट्स पे फोकस कीजिए कि कौन से प्लेयर्स कैसे खेलिए। तो यहाँ पे नरेनी जो है ओपनिंग की है, रिसेंट टाइम में डोमेस्टिक टी ट्वेंटी खेल के आ रही है, वहाँ पे चार चार ओवर की गेंदबाजी भी की है। ग्यारह मैचेस में एक सौ चौवन रन है, एवरेज पच्चीस का है, प्लस चौदह विकेट है। तो ये जेरे एलेक्सिया वन डाउन से ओपन या वन डाउन आनी चाहिए। दो हज़ार तेईस में अभी जो रिसेंट टाइम में खेल के आ रही है, आठ मैचेस में एक सौ उनतालीस रन है, एक हाफ सेंचुरी है तेईस के एवरेज से, प्लस एक मैच में बॉलिंग की है, तो इनसे बॉलिंग से उम्मीद नहीं रखेंगे। नकुजवे ड्रॉइन एडेलाइन, ये खिलाड़ी आपके लिए एक डिफरेंशियल है, इनका सिलेक्शन भी कम है। दो हज़ार तेईस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी यानी कि रिसेंट टाइम में जो खेल के आ रहे हैं, ग्यारह मैचेस में एक सौ साठ रन, बीस का एवरेज, एक हाफ सेंचुरी, दस मैच में पच्चीस ओवर की गेंदबाजी, सत्रह विकेट। तो ये खिलाड़ी एक सी बी सी के ऑप्शन है। ये जितने भी प्लेयर्स मैं बता रहा हूँ यहाँ पर टुएजरे एलेक्सिया के बाद ये सारे खिलाड़ी सी बी सी के ऑप्शन में रहने वाली है। आई रिहो वेरोनिक, ये खिलाड़ी विकेट टेकर बॉलर है और लोग इनको सबसे ज़्यादा सी बी सी कर रहे हैं, शायद यही एक रीज़न है। हर एक मैच में टी ट्वेंटी के अंदर तीन चार दो विकेट लेके ज़रूर आई है, या तो फिर मेडन तो आपको देखने को मिलेगा ही। टी ट्वेंटी के अंदर की बात कर रहा हूँ, बाकी टी टेन का इन लोगों के पास एक्सपीरियंस नहीं है। अब इस लेवल पे क्या करेगी कह नहीं सकते। नौ मैचेस खेली है, एक सौ पैंतीस रन बनाई है, लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करती है और अच्छी बल्लेबाजी करती है। पैंतालीस का एवरेज है क्योंकि ज़्यादातर not out गई है, हाई स्कोर इकतालीस का है, बत्तीस ओवर की गेंदबाजी करके नौ मैचेस में उन्नीस विकेट, तो आप समझ लीजिए ऑन एवरेज लगभग दो विकेट तो लेके आई ही है हर एक मैच में। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर रिसेंट टाइम में चार मैचेस में पचास रन है, नौ विकेट यहाँ पे भी है। तो खिलाड़ी बहुत ही शानदार है, सी बी सी लोग कर रहे हैं, रीज़न यही है। बाकी इरादुकुंडा गेम्मा जॉयस है, आपको मिलेगी बैटिंग सेक्शन में, ये भी रिसेंट टाइम में अच्छा ही खेली है, बट आप रिस्क लेना चाहते हैं, बट रिस्क लेने का सवाल ही नहीं होता क्योंकि हाई सिलेक्शन है। छः मैचेस में उनचास रन खेले भी अच्छी है, सोलह के एवरेज से, प्लस बीस ओवर की गेंदबाजी करके दस विकेट निकाली है, तो छोड़ने का तो कोई रीज़न ही नहीं बनता, तो बिल्कुल लेके ही चलेंगे। न्यूरोकुंडो वासेथानिया है, पंद्रह साल की है मात्र, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर कुछ मैचेस में ओपनिंग भी की है, कुछ मैचेस में जो है लो मिडिल ऑर्डर में भी आई है। आठ मैचेस में सिक्सटी थ्री रन बनाई है इक्कीस के एवरेज से। गिसले न्यूमो को जा मुकीजा है जो कि डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर ग्यारह मैचेस में सत्तर रन बनाई है और आठ मैचेस में सोलह ओवर की गेंदबाजी करके आठ विकेट निकाली है। ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं।
ओमोटोनी लिलियानी है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर सात मैचेस में चौबीस रन है, हाईएस्ट स्कोर दस का है। वेमाना डियाने है आठ मैचेस में पाँच इनिंग्स में तेरह ओवर की गेंदबाजी पाँच विकेट। इनके बाद मुसिमियाना अमास्टासी हैं जो कि देखिए इनका रोल थोड़ा सा जो Dream11 मेंशन किया गया off spinner, but I think कि लेफ्ट आर्म मीडियम या लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करके जा सकती है, ध्यान रखिएगा। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर दो मैचेस में जो है एक मैचेस में तीन ओवर की गेंदबाजी की थी और तीन विकेट लेके गई थी। वहीं अंडर सेवेंटीन लेवल पे पाँच मैचेस में सोलह ओवर की गेंदबाजी करके सात विकेट लेके गई। तो बॉलिंग से ये अच्छी दिखी है, आपको ट्राई करना है तो आप जी एल में ट्राई करेंगे। बाकी इनके बेंच में जो प्लेयर्स है उन पर एक बार ध्यान दे दीजिए। निसिमुए लिलियानी डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर पाँच मैचेस में नौ रन है, डिवीजन टू से खेलते हुए गेंदबाजी अच्छी की है, छः बट सीनियर लेवल पे गेंदबाजी इनको मिली ही नहीं है। तो जूनियर लेवल पे छः मैचेस में छः मैचेस में बॉलिंग की है, ये दो हज़ार बाईस की बात है, सत्रह ओवर की गेंदबाजी छः विकेट। केजा टुमकुंड केविन है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर चार मैचेस में दो रन है। टुई साबे नादनी है डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर पाँच मैचेस में एक मैचेस में बॉलिंग की है। अंडर सेवेंटीन लेवल पे चार मैचेस में दस ओवर की गेंदबाजी छः विकेट है। उनके बाद आपको मिलेगी ओमो मारा रुंगू जुलपति डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर एक मैचेस में एक रन है और अंडर सेवेंटीन लेवल पे जो पंद्रह ओवर के मैचेस होते हैं वहाँ पे चार मैचेस में छः ओवर की गेंदबाजी दो विकेट। टुइसिंग फ्रांसिन डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर चार मैचेस में दो रन, एक मैचेस में छः एक ओवर की गेंदबाजी की थी जहाँ पे रन पड़े थे छः। न्यूनकुरु ईस्टर्न है domestic T twenty under seventeen level पे तीन मैचेस खेली है, सिर्फ फील्डिंग की है, मात्र चौदह साल की है। वाशिंगा एलिन है जो कि डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर पाँच चार मैचेस खेली है, कुछ की नहीं है। अंडर सेवेंटी लेवल पे पाँच मैचेस में बत्तीस रन जरूर बनाई है, पाँच ओवर की गेंदबाजी चार विकेट। ये थे इनके स्टेट्स। अब हम चलेंगे अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस वहीं पे करेंगे। बात कर ले विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो देखिए मैं एम हुआ से एक बेहतरीन जो है विकेट कीपर बल्लेबाज है, आपको रन तो बना के देगी प्लस विकेट कीपिंग का भी एडवांटेज है, तो मैं इनको तो लूँगा। और जी इन बायर तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक ऑलराउंडर प्लेयर्स है, भले ही विकेट कीपिंग सेक्शन में हो बट ये ऑलराउंडर प्लेयर्स है। बैटिंग सेक्शन की बात कर ले तो आई गेमा भी ऑलराउंडर प्लेयर्स है, मैं उनके बिना तो नहीं जाऊँगा, मैं इनको ले रहा हूँ। बाकी सी उठमन वासी इनके तरफ से एक बेहतरीन बल्लेबाज है, ओपनिंग करनी चाहिए, बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं। आप जी एल में अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, बाकी मैं इनको लेके जा रहा हूँ। बाकी बैटिंग सेक्शन से मुझे उतने कुछ खास पिक नहीं दिखे और नाम कुछ ऐसे है कि मैं याद भी नहीं कर पा रहा हूँ। आप वीडियो को थोड़ा देख लीजिएगा, बाकी प्लेयर्स के स्टेट्स आप देख लेंगे। आइवरियन विकेट टेकर बॉलर है, बहुत शानदार बॉलर है, आप लोग इनको सी बी सी कर रहे हैं, करने भी चाहिए, खिलाड़ी भी उस लेवल पे है। देखिए यू जलपति का सिलेक्शन जो है सत्तासी परसेंट है, बट ये खिलाड़ी बिल्कुल ही आप इग्नोर ही कर दे तो बेटर रहेगा, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। बी मुरकट्टे एक सी बी सी के अच्छे ऑप्शन है और I think कि सबसे ज़्यादा सी बी सी अगर किसी को करने चाहिए लोगों को तो ये होने चाहिए, ना कि ये ये सिर्फ बल्ले गेंदबाजी से ज़्यादा है, बल्लेबाजी से नहीं है, बट ये दोनों से है, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से है ये। जी हुआ से भी एक सी बी सी का अच्छा ऑप्शन है, बिल्कुल आप इनको ट्राई कर सकते हैं। बाकी यहाँ से देखिए सी हुआ ई साबा, ये खिलाड़ी आपके लिए डिफरेंशियल बन सकती है जी एल में, आप ट्राई करना चाहते हैं तो इनको ट्राई कर लीजिएगा, खिलाड़ी अच्छी है, बॉलिंग कर सकती है एक आधी ओवर आपके लिए विकेट निकाल सकती है। यू एल एन का भी सेम पैंतीस परसेंट सिलेक्शन है, ध्यान नहीं देना है बिल्कुल। जेड एस एम वे, अब देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि ध्यान नहीं देना, हो सकता है आप खेल जाए विकेट ले जाए, बट मैं स्टेट वाइज बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि बस ऐसे बता दिया, स्टेट वाइज ध्यान नहीं देना है। बाकी आपको ट्राई करना है सिलेक्शन वाइज तो आप कर सकते हैं। जेड एस एम वे एन नजय एक तुर्की है जो, ये खिलाड़ी एक ऑलराउंडर प्लेयर्स है, टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी भी करेगी, सी बी सी के भी ऑप्शन में रह सकती है, आप इनको लेके चलेंगे। सी वेरा दो ओवर की गेंदबाजी मेरे हिसाब से करनी चाहिए, मैं इनको लेके जा रहा हूँ, बारह परसेंट सिलेक्शन है। एंड रॉयन एडलाइन, ये खिलाड़ी एक सी बी सी का ऑप्शन है, छः परसेंट सिलेक्शन है, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए, आप बिल्कुल ट्राई करेंगे। अब देखिए एक प्लेयर्स को मुझे यहाँ से लेने का तो बहुत मन है, बट किसके प्लेस पे लूँ ये मेरे समझ से बाहर है। आर रत उई माना दो ओवर की गेंदबाजी करनी चाहिए, हो सकता है कि एक आधे ओवर कट जाए, बट खिलाड़ी अच्छी है, विकेट थोड़ी सी कम निकाली थी लास्ट सीजन, बट खिलाड़ी अच्छी है। आप किसी के प्लेस पे लेना चाहते हैं तो आप इस खिलाड़ी को ले लीजिएगा, सिक्सटी वन परसेंट सिलेक्शन भी है, तो आप लेना चाहते हैं किसी और के प्लेस में तो ले सकते हैं, बट मैं गया हूँ अभी के लिए ये टीम जो मेरे पास स्टेट्स अवेलेबल है उस वाइज मेरी टीम अभी के लिए ये बनी है। लगभग अगर लाइनअप चेंज ना होती है तो लगभग यही टीम रहेगी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी एक आधी चेंजेस तो लास्ट में करूँगा ही, वो तो आपको पता ही है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि लाइनअप के ही टॉस के अकॉर्डिंग फिर टीम बनानी होती है। यहाँ पे देखिए मेरी कैप्टनसी इस मैच में जो जाने वाली है बी मुरकुट्टे के साथ जाने वाली है। अब लोग जिनको सी कर रहे हैं मैं उनको बी सी कर दूंगा, बाकी आपको सेफ जाना है आप यहाँ पे रोटेट कर सकते हैं। बट मैं आपको बता दूं जी एल की सी बी सी है, आई एम जी इंग बायर, इनके अलावा यहाँ से बी मुरकुट्टे जी ओआसी, इनके अलावा यहाँ पे आपको ये दोनों प्लेयर्स भी सी बी सी के ऑप्शन में दिख जाएगी। तो ये कुछ ऑप्शन है जिनको आप रोटेट कर करके आप जी एल में सी बी सी ट्राई कर लेंगे और आपकी टीम बन जाएगी। एक आधे प्लेयर्स को आप चाहे तो इधर उधर कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ। अगर कुछ हेल्प हुई है सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.